Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे या इस सीरीज़ में हम बात करेंगे हमारे E-commerce प्रोजेक्ट की, जिसके अंदर हम Sass का यूज़ करेंगे, साथ ही साथ Context API का यूज़ करेंगे और एक E-commerce एप्लीकेशन को बनाएंगे। वो एप्लीकेशन हमें किस तरीके की दिखेगी, लाइक this, जहाँ पे क्या होगा, हमारे पास हेडर होगा, लैंग्वेज होगा, Cart होगा, मेन्यू है, बैनर है, टॉप प्रोडक्ट्स है, देन फुटर है। उसके बाद अगर हम शॉप पे क्लिक करते हैं तो शॉप पेज हमारा रहेगा इस तरीके का कुछ, जिसमें हमारा लेफ़्ट राइट सेक्शन रहेगा। लेफ़्ट में हमारे Filters आएंगे और राइट हैंड सेक्शन में हमारे प्रोडक्ट्स आएंगे। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको बगी सी लगेंगी, तो उसको हम फिक्स करेंगे आने वाली वीडियोस में साथ के साथ। नाउ इसके बाद जैसे ही हम Cart पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारे बटन पे, हमारे पास क्या होगा, Cart पेज आएगा इस तरीके से। बिल लिंक नहीं है वो, तो Cart पेज आएगा। ये हमारे पास इमेजेस रहेंगे जिसमें अभी इमेजेस नहीं शो हो रही हैं आपको, और ये सारी चीज़ें dynamic होंगी। हम यहाँ पे फैच एपीआई का यूज़ करके डेटा को लेके आएंगे, साथ ही साथ हमारे फायरबेस के साथ इसको कनेक्ट करेंगे। उसके लिए जैसे ही हम ऐड टू Cart करके प्रोसीड करते हैं Checkout के लिए, तो हमारे पास Checkout सेक्शन रहेगा जो कुछ इस तरीके का रहेगा। जैसे ही हम यहाँ से इसको सबमिट करेंगे तो ये हमें फायरबेस के अंदर डेटा की एंट्री दिखेगी। फर्स्ट हम क्या करेंगे, नॉर्मल वे से चलेंगे। सबसे पहले हम हमारे प्रोडक्ट को ऐड टू Cart करेंगे, डेटा को फिल करेंगे और फायरबेस में भेजेंगे। देन यहाँ पे उसके बाद एक डमी डेटा को ऐड करेंगे और फिर उसके बाद हम देख लेंगे आ, हमारे जो यूज़र है उसके ऑथेंटिकेशन के साथ, जहाँ पे जो भी यूज़र ऑथेंटिकेट करेगा हमारी आ, जो साइट है उसके ऊपर बनाएगा अपना अकाउंट, वो अपने अकाउंट में जाके अपने प्रोडक्ट को चेक कर सकेगा और वो डायरेक्टली लिंक कर सकेगा। तो चलते हैं हमारी एप्लीकेशन में और इस पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हमारा Sass। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye. Subscribe button को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।